और बड़ी खबर आ रही है यूक्रेन से, वहां पर Mykolaiv शहर पर रूस ने क्लस्टर बमों से हमले किए हैं और इन हमलों में बारह लोगों की मौत की खबर है, जबकि इकतालीस लोग घायल भी हो गए हैं। तो बड़ी खबर आप देख रहे हैं, बयालीस दिन हो चुके हैं लेकिन क्लस्टर बमों से अब एक के बाद एक कई शहरों को तबाह कर रहा है रूस। और ऐसे में एक शहर Mykolaiv भी है जहां पर क्लस्टर बमों से आक्रमण किया गया रूस की सेना द्वारा। और यूक्रेन पर कब्जे के लिए रूस अब क्लस्टर बमों का इस्तेमाल कर रहा है। दावा किया जा रहा है कि Mykolaiv शहर में रूस ने इन्हीं क्लस्टर बमों से हमला किया। ये बम दूसरों के मुकाबले ज्यादा खतरनाक माने जाते हैं क्योंकि क्लस्टर बम सिर्फ एक बम नहीं बल्कि बमों का एक गुच्छा होता है और इस बम को लड़ाकू विमानों की मदद से गिराया जा सकता है। और हमले के दौरान हवा में ही इस बम का कंटेनर खुल जाता है, जिसके बाद इस क्लस्टर बम में मौजूद दूसरे छोटे और बड़े बम इलाके में फैल जाते हैं। विशेषज्ञों का मानना है कि एक क्लस्टर बम में करीब छह सौ छोटे बम तक हो सकते हैं और इस और इस बम का इस्तेमाल जहां भी होता है वहां पर बड़े इलाके में बड़ी तबाही मच जाती है।
अमेरिका ने स्पेन में रूसी कारोबारी विक्टर वेक्सलबर्ग की एक सुपर यॉट को अपने कब्जे में ले लिया। इस कारोबारी को रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन का करीबी बताया जाता है और इसी वजह से अमेरिका ने उनके सुपर यॉट को जब्त कर लिया। बताया गया कि रूस के यूक्रेन पर हमले के विरोध में उन पर यह कार्रवाई की गई। पिछले दिनों अमेरिका समेत कई देशों ने रूसी कारोबारियों की संपत्ति जब्त करने का फरमान सुनाया था। अब इसी के तहत इस आलीशान यॉट के जरिए विक्टर वेक्सलबर्ग को निशाना बनाया गया। यॉट को सीज करने के बाद स्पेन और अमेरिका की खुफिया एजेंसियों के अधिकारियों ने इसकी तलाशी ली। हालांकि बाइडेन सरकार पहले ही इस यॉट मालिक की अमेरिका में मौजूद संपत्तियों को जब्त कर चुकी है और अब टैंगो नाम की उनकी ये सुपर यॉट भी उनसे छिन गई। इस आलीशान यॉट में कई सुविधाएं मौजूद हैं और इसकी कीमत निन्यानवे मिलियन डॉलर से ज्यादा यानी भारतीय रुपयों के हिसाब से करीब साढ़े सात सौ करोड़ है। वहीं पुतिन के करीबी और रूसी कारोबारी रोमन अब्रामोविच की यॉट को तुर्की से भी भागना पड़ा। पिछले दिनों यूक्रेन युद्ध की वजह से यूरोप के कई देशों ने इस रूसी कारोबारियों पर पाबंदी लगा दी थी, जिसके बाद उनकी इस यॉट को तुर्की से भी निकलना पड़ा। इससे पहले ये यॉट यूरोप के ज्यादातर देशों से भगाए जाने के बाद आश्रय की तलाश में तुर्की के बंदरगाह पहुंची, मगर जल्द ये साफ हो गया कि वहां भी उसे पनाह नहीं मिलने वाली। रोमन अब्रामोविच की ये यॉट दुनिया की सबसे महंगी यॉट में शामिल है, जिसमें हेलीपैड और स्विमिंग पूल भी बना हुआ है। इसके अलावा यॉट में वो तमाम सुविधाएं मौजूद हैं जो इंसान ख्वाहिश रखता है। असल में तुर्की सरकार के रूस और यूक्रेन दोनों के साथ अच्छे संबंध है। इसी उम्मीद पर इस यॉट को तुर्की के बंदरगाह लाया गया था, पर अब समंदर में तैरता अब्रामोविच का यह आलीशान महल फिर लहरों के धक्के खाने को मजबूर हो गया।
और रूस की सेना बुचा में बुचा से यूक्रेन में एंट्री ना कर पाए, इसके लिए यूक्रेनी सेना ने अपने ही पुल को बम से उड़ा दिया। और रूसी सेना जब बुचा के रास्ते यूक्रेन में एंट्री कर रही थी तभी यूक्रेन की सेना ने हमला करके रूस के कई सारे वाहनों को उड़ा दिया था।
ये बख्तरबंद वाहन जो है रूस की सेना का है, इसे यूक्रेन की सेना ने यहां पर घात लगा करके नष्ट किया है। वजह क्या थी? वजह यह कि यह बूचा शहर है और ये एंट्री पॉइंट है। जब सेनाएं रूस की बूचा शहर पर कब्जे के लिए आ रही थी तो यूक्रेन की सेना ने यहां पर स्ट्रेटेजिक पॉइंट पर, देखिए यहां पर ऊपर मोर्चे बना रखे थे। ये नई बिल्डिंग है लेकिन यहां पर ऊपर मोर्चे बना रखे थे, दूसरी तरफ भी मोर्चे हैं। और जब ये बख्तरबंद वाहन बूचा शहर की तरफ कूच कर रहे थे रूस के, तब उन्होंने घात लगाकर हमला किया। और देखिए एक और बख्तरबंद वाहन जो है वहां पर वो भी है, ये दूसरा वाहन है। और ये एंट्री पॉइंट इसलिए मैं कह रहा हूं क्योंकि यही एक सड़क है जो बूचा की तरफ जाती है और इस सड़क पर सबसे पहले कोशिश की यूक्रेन की सेना ने कि रोक दिया जाए रूस की सेना को, और उस गोलीबारी में, उस लड़ाई में ये छोटी सी एक बिल्डिंग है, देखिए ये तबाह हो गई थी, ऊपर से जो छत है इसकी गिर गई है और यहाँ पर देखिए खिड़कियां किस तरह से डैमेज हो गई हैं। और कोशिश ये भी की यूक्रेन की सेना ने, जब वो अंदर आ रहे थे रूस के सैनिक, तो किस तरह से अपने ही पुल को उड़ा दिया ताकि उनके सैनिक यहाँ आ ना पाए, उनके टैंक यहाँ ना आ पाए, उनके बख्तरबंद वाहन ना आ पाए। तो कुछ वाहन अंदर आए थे, उसके बाद रूस के सैनिकों को अंदर एंट्री न मिल सके इसके लिए एक पुल है यहाँ पर, देखिए यूक्रेन की फोर्सेज ने इस पुल को उड़ा दिया था जिससे कि ज्यादा संख्या में टैंक रूस के जो है वो अंदर प्रवेश न कर सके। और दूसरी तरफ देखिए मोर्चा वहां पहले से ही लगा हुआ है। तो कोशिश यूक्रेन ने ये की थी और उसमें कुछ हद तक कामयाबी पाई थी। इस एंट्री पॉइंट पर यूक्रेन ने रूस की सेनाओं को लगभग रोक लिया था, लेकिन दूसरे रास्तों से कीव पहुंचने की कोशिश में, बूचा पर कब्जा करने की कोशिश में रशियन फोर्सेज अंदर तक चली गई थी, लेकिन यहाँ पर जो बख्तरबंद वाहन है उसको यूक्रेन की सेना ने नष्ट कर दिया था। कैमरामैन कमल देव के साथ Arun Singh, news eighteen India, Bucha.
उधर यूक्रेन की राजधानी कीव के नजदीक बसा स्तोयांका शहर रूसी सेना की बमबारी और मिसाइल हमलों की वजह से बर्बाद हो गया। यूक्रेन में पिछले चालीस दिनों से जंग जारी है और ज़ेलेंस्की को घुटनों पर लाने के लिए पुतिन की सेना वहां के शहरों पर एयर स्ट्राइक कर उन्हें तबाह करने में जुटी है, जिनमें स्तोयांका शहर भी शामिल है। क्योंकि रूस को यह पता है कि अगर कीव में दाखिल होना है तो उसे आसपास बसे शहरों पर कब्जा जमाना होगा। इसी वजह से रूसी सेना ने स्तोयांका शहर को हथियाने के लिए उस पर इतने बम बरसाए कि वो शहर पूरी तरह खंडहर में तब्दील हो गया। शहर की जो तस्वीरें जारी की गई उनमें हर तरफ सिर्फ तबाही और बर्बादी का ही मंजर दिखाई दिया। जिन इमारतों में पहले लोग अपने परिवार के साथ रहते थे वहां जिंदगी का नामो निशान तक मिट चुका था। देखने से ऐसा लगा जैसे शहर सालों से वीरान पड़ा हो। एक तस्वीर में तो जमीन पर मिसाइल गिरने की वजह से बड़े बड़े गड्ढे नजर आए। बमबारी की वजह से नदी पर बने पुल तक टूट गए।
यूक्रेन से जारी जंग के बीच बताया गया कि पुतिन अपनी सेना में रिटायर हो चुके हैं और जो फौजी हैं, भाड़े के लड़ाके हैं, उन्हें भर्ती कर रहे हैं जिनको जंग के मैदान में उतारा जा सकता है। रूस पर यह बहुत बड़ा दावा पश्चिमी मीडिया ने किया है, जिनके मुताबिक साठ साल के ऊपर के फौजियों को भी सेना में शामिल किया जा रहा है। रूसी सेना टैंक कमांडरों और स्नाइपर की भर्ती पर जोर दे रही है और साथ ही ऐसे लड़ाकों की भर्ती भी कर रही जो पैसे के लिए युद्ध के मैदान में जाने को तैयार हो, यानी भाड़े के लड़ाके। यूक्रेन से करीब डेढ़ महीने से जारी जंग में रूस की सेना ने भले ही यूक्रेन को काफी नुकसान पहुंचाया हो, लेकिन उसके भी कई सैनिकों और जनरल की जान चली गई। नेटो का दावा है कि यूक्रेन से युद्ध में पंद्रह हजार से ज्यादा रूसी सैनिकों की मौत हुई। हालांकि यूक्रेन के मुताबिक ये संख्या अठारह हजार से भी ज्यादा है। ऐसे में कहा जा रहा है कि पुतिन ने उनकी कमी को पूरा करने के लिए रिटायर्ड फौजियों और भाड़े के लड़ाकों की भर्ती का प्लान बनाया। यही नहीं, खबर है कि रूस की तरफ से पहले ही साठ हजार से ज्यादा लड़ाके मैदान में मोर्चा संभाल चुके हैं। हालांकि इन लड़ाकों को लेकर यह भी दावे किए जा रहे हैं कि युद्ध के मैदान में उन्हें लड़ाई का अनुभव नहीं है और इनमें कई की उम्र तो अठारह से सत्ताईस साल के बीच बताई जा रही है। इनमें सीरिया के भाड़े के सैनिक भी शामिल हैं, जिनको हर महीने एक हजार डॉलर यानी भारतीय रुपयों में करीब पिचहत्तर हजार दिए जाएंगे, जबकि साठ साल से ज्यादा उम्र वालों का इस्तेमाल युद्ध के मैदान में गोला बारूद ढोने में किया जाएगा।
वहीं जंग में रूस की नौसेना और ज्यादा एक्टिव हो गई है। काला सागर से उसने यूक्रेन के एक सैन्य ठिकाने पर मिसाइल हमले का दावा किया है और सबूत के तौर पर हमले का वीडियो भी जारी किया, जिसमें हवा में एक के बाद एक कई सारी मिसाइलें उड़ती हुई दिखाई दी और ऐसा लग रहा था मानो कोई टारगेट पर हमले सेट कर रहा हो। और दावा किया गया कि एक साथ सात राउंड फायर की गई मिसाइलों से यूक्रेन की फौज को काफी नुकसान पहुंचा। खबर है कि रूस ने रात के अंधेरे में इसलिए यह हमला किया ताकि किसी भी तरीके से यूक्रेन की सेना पलटवार ना कर सके। और रूस ने दावा किया कि उसके हमले में यूक्रेन के कुछ सैनिकों की मौत भी हुई है।
उधर यूक्रेन युद्ध के बीच जर्मनी ने गैस संकट के मामले में रूस के आगे सरेंडर कर दिया। उसने साफ किया कि रूस से गैस की सप्लाई पहले की तरह जारी रहेगी। और ये बात कही जर्मनी के वित्त मंत्री ने।